नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू रीजनल आईएएस। देखिए, उत्तर प्रदेश पीजीटी की और टीजीटी की वैकेंसीज आने वाली हैं, तो उससे पहले ज़रूरी है कि आपको उसका सिलेबस अच्छे से पता होना चाहिए, जिससे आप सिलेबस को सामने रख के टॉपिक वाइज अच्छे से तैयारी कर सकें। तो मैं प्रेमपाल सिंह आज आपके लिए लेके आया हूँ। इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगा यूपी पीजीटी का जो लेटेस्ट सिलेबस है अभी तक का, उसके बारे में हम टॉपिक के हिसाब से उसको ब्रेकअप करके डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूज़फुल होने वाला है आपके लिए, इसलिए बने रहिए और देखिए इस वीडियो को अंत तक। साथ ही साथ आप ये भी बताइए कि आप उत्तर प्रदेश में किस डिस्ट्रिक्ट से रहने वाले हैं, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, UPPGT Political Science का जो सिलेबस है उसमें जो फर्स्ट टॉपिक है वो है राजनीतिक सिद्धांत, मतलब पॉलिटिकल थ्योरी। इसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है, राजनीतिक शास्त्र क्या होता है, इसकी परिभाषा और जो इसको स्टडी करने के जो क्षेत्र हैं वो, और इसकी मेथड्स जो हैं स्टडी करने के वो पढ़ने हैं, अध्ययन पद्धतियाँ, मतलब राजनीतिक शास्त्र, उसकी परिभाषा, विषय क्षेत्र और अध्ययन पद्धतियाँ। दूसरा टॉपिक है हमारा राज्य। राज्य के बारे में हमें उसकी परिभाषा पढ़नी है अलग-अलग थिंकर्स के द्वारा, उस राज्य के तत्व कौन-कौन से होते हैं, राज्य की उत्पत्ति के जो अलग-अलग सिद्धांत हैं वो कौन से हैं, और राजनीतिक अवधारणाएं कौन-कौन सी हैं। तीसरा जो हमारा टॉपिक है वो है संप्रभुता, मतलब सोवरेनिटी। इसका अर्थ पढ़ना है आपको, प्रमुख विशेषताएं पढ़नी है और सोवरेनिटी के प्रकार पढ़ने हैं, एकलवादी और बहुलवादी सिद्धांत क्या होता है। अगला टॉपिक है हमारा कानून। इसकी परिभाषा हमें पढ़नी है, कानून के स्रोत कौन से हैं, कानून और नैतिकता के बारे में पढ़ना है, स्वतंत्रता, समानता, अधिकार और न्याय, ये सब पढ़ना है। न्याय में हम खासकर रोल थ्योरी जो है, रोल्स का सिद्धांत है, वो हम पढ़ेंगे। तो अगला टॉपिक है हमारा राजनीतिक वाद क्या है। इसमें हम व्यक्तिवाद मतलब इंडिविजुअलिज्म, उदारवाद मतलब लिबरलिज्म, प्रत्ययवाद और अराजकतावाद, फांसीवाद फासिज्म और वैज्ञानिक समाजवाद मतलब साइंटिफिक सोशलिज्म, प्रजातंत्र मतलब डेमोक्रेसी, प्रजातंत्र और अधिनायक तंत्र, ये इसके बारे में हमको डिटेल में स्टडी करना है।
अगला टॉपिक है राजनीतिक दर्शन, पॉलिटिकल फिलॉसफी। इसके अंदर हमें प्लेटो को पढ़ना है, प्लेटो की जो अलग अलग थ्योरीज हैं उनको स्टडी करना है। उसी प्रकार अरस्तु के बारे में पढ़ना है, हॉब्स के बारे में, लॉक और Montesquieu, Rousseau, J S Mill, Karl Marx, Lenin. देखिए कार्ल मार्क्स और लेनिन और माओ ये जो है सोशलिज्म के थिंकर हैं, समाजवाद के थिंकर हैं, तो इन तीनों को पढ़ना है। मनु के बारे में पढ़ना है, यहाँ से हमारे इंडियन पॉलिटिकल थॉट शुरू होते हैं। मनु, कौटिल्य, गांधी, नेहरू, अंबेडकर, राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, इतने आपको पढ़ने हैं। बिल्कुल स्पेसिफिकली मेंशन है सिलेबस में, ये चीज़ें आपको स्टडी करनी है। अगला जो टॉपिक है वो है तुलनात्मक राजनीति, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स। इसमें संघवाद मतलब फ्यूडलिज्म के बारे में पढ़ना है, इसके कौन-कौन से तत्व होते हैं, प्रवृत्तियां एवं इसकी समस्याएं, और नागरिकों के मौलिक अधिकार एवं कर्तव्यों के बारे में पढ़ना है, अलग-अलग देशों में जो चलते हैं, व्यवस्थापिका की संरचना और कार्य, कार्यपालिका मतलब एग्जीक्यूटिव की संरचना, अधिकार एवं स्थिति अलग-अलग देशों में, और न्यायपालिका संरचना, कार्य एवं स्वतंत्रता, नौकरशाही में कार्य, महत्व, प्रतिबद्धता एवं तटस्थता, नौकरशाही मतलब ब्यूरोक्रेसी, निर्वाचन पद्धति, इलेक्शन प्रोसीजर, समस्याएं एवं समाधान पढ़ने हैं, राजनीतिक दल पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में पढ़ना है, दबाव समूह प्रेशर ग्रुप्स एवं लोकमत के बारे में पढ़ना है, और इन सभी पर आधारित जो उपयुक्त अवधारणाओं का अध्ययन है उनको किन-किन देश से कंपेयर करके हमें स्टडी करना है, भारत, ब्रिटेन, यूएस और फ्रांस, चीन। मतलब इन सभी देशों में एग्जीक्यूटिव किस तरह काम करती है, पॉलिटिकल पार्टीज कैसी होती हैं, और संघवाद है या एकात्मक शासन प्रणाली है, ये सारी चीज़ें संविधान के जो मौलिक अधिकार हैं लोगों को दिए गए हैं, स्वतंत्रता समानता का क्या है, तो ये सारी चीज़ें जो है हमें स्टडी करनी है इनके संदर्भ में। अगला जो टॉपिक है हमारा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इसका सिद्धांत एवं व्यवहार पढ़ना है। प्रमुख अवधारणाएं जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में जो कॉन्सेप्ट हैं, जैसे कि शक्ति, पावर, संतुलन मतलब बैलेंस, सामूहिक सुरक्षा मतलब कलेक्टिव सिक्योरिटी, राष्ट्रीय हित मतलब नेशनल इंटरेस्ट, और जो मुख्य प्रवृत्तियां हैं जैसे कि शीत युद्ध, तनाव, शैथिल्य, असंलग्नता आंदोलन मतलब नॉन अलाइन मूवमेंट, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं एवं संगठन के बारे में पढ़ना है, जिसमें संयुक्त राष्ट्र संघ, United Nations, ASEAN countries, SAARC countries. इसके साथ साथ जो प्रमुख मुद्दे हैं जैसे कि निशस्त्रीकरण, नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था और उत्तर दक्षिण वार्ता, north west north west dialogue और दक्षिण सहयोग, तृतीय विश्व, थर्ड वर्ल्ड क्या है, और उसकी अवधारणाएं और समस्याएं पढ़नी है और फॉरेन पॉलिसी पढ़नी है भारत, अमेरिका, रूस और चीन की। अगला जो लास्ट टॉपिक है वो है हमारा भारतीय लोक प्रशासन, इंडियन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। इसमें सिद्धांत एवं व्यवहार पढ़ने हैं और जो प्रशासकीय व्यवहार है जैसे कि निर्णय लेना, नेतृत्व के सिद्धांत, संप्रेषण, अभिप्रेरणा, संगठन की संरचना मतलब ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, मुख्य कार्यपालिका, चीफ एग्जीक्यूटिव, सूत्र स्टाफ एवं सहायक अभिकरण, विभाग नियम एवं स्वतंत्रता, नियम के आयोग, कार्मिक प्रशासन, नौकरशाही में भर्ती, प्रशिक्षण मतलब ट्रेनिंग, पदोन्नति, प्रमोशन, प्रशासन में सचरित्रता, उत्तरदायित्व, रिस्पॉन्सिबिलिटी एवं कंट्रोल, संसदीय नियंत्रण के अस्त्र के रूप में बजट मतलब बजटरी कंट्रोल, प्रशासन पर विधायकीय, कार्यपालिका एवं न्यायिक नियंत्रण। उसके बाद हमें पढ़ने हैं प्रशासकीय सुधार मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स। तो ये हमारा पूरा सिलेबस हो गया है जिसमें हमने सारी चीज़ें डिस्कस की जो सिलेबस मेंशन है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। देखिए, इनको सबको स्टडी करने के लिए अलग-अलग बुक्स आप रेफ़र कर सकते हैं और जो बेसिकली आपको रेफ़र करना है वो है इग्नू का एमए का पॉलिटिकल साइंस का मटेरियल। दोनों भाषाओं में फ्री में अवेलेबल है, हिंदी में, इंग्लिश में। वो बेसिक फाउंडेशन बनाने के लिए आप उसको रेफ़र कीजिए और साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनके लिए स्टैंडर्ड बुक्स हैं। और आप ये भी कर सकते हैं कि इसके complete notes, topic wise complete notes दोनों भाषा में, जो भी आपका मीडियम है हिंदी या इंग्लिश, वो आप हमसे जो है ऑर्डर कर सकते हैं, आपके यहाँ पर कोरियर हो जाएंगे। बहुत ही मिनिमम कॉस्ट पर आपको ये अवेलेबल कराए कराए जा रहे हैं, हर कोई अफोर्ड कर सकता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूं। आगे आने वाले वीडियोस में हम अलग-अलग टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स होंगे आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से और क्रिटिकल होंगे समझने में। तो इस वीडियो को देखने के लिए और मेरे यानी Prempal Singh Prempal Singh के साथ बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।